देखिए, पहले होते थे पाँच दिवसीय टेस्ट मैच, फिर होने लगे एक दिवसीय वनडे, फिर होने लगे ट्वेंटी ट्वेंटी मैचेस। जैसे जैसे क्रिकेट में समय कम होता रहा, क्रिकेट में रोमांच और पैसा दोनों बढ़ते रहे। बिल्कुल ऐसे ही रोमांच और पैसे से भरा हुआ एक खेल है और वो है Intraday trading. Intraday trading खेल है रफ्तार का, जुनून का, इंटेलिजेंस का। इस खेल को कैसे खेला जाता है आज इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए, बहुत से लोगों का मानना है कि Intraday trading कभी करनी नहीं चाहिए। Intraday trading बहुत जोखिम भरी होती है, Intraday trading में कोई कमा नहीं सकता, यह जरूर आपने सुना होगा। लेकिन देखिए, मेरा अनुभव, मेरा एक्सपीरियंस बिल्कुल अलग रहा है। इंट्राडे काम तो मुश्किल है लेकिन असंभव नहीं है। और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि Intraday trading सही ढंग से कैसे की जाती है। सबसे पहले देखिए, जान लेते हैं कि इंट्राडे करना जरूरी क्यों है या क्यों आपको Intraday trading करनी चाहिए। तो देखिए, चार कारण हैं जिनकी वजह से मैं Intraday trading करने के हक में हूँ। पहली वजह Intraday trading करने की है कि Intraday trading अगर आप करते हैं तो कोई ओवरनाइट रिस्क नहीं होता, यानी कि आपको इस बात से कोई सरोकार नहीं होता कि बाजार कल कहां खुलेगा। यह अपने आप में बहुत बड़ी टेंशन का सबब रहता है। लोग बड़ी-बड़ी पोजीशंस लेकर के जाते हैं, अगले दिन मार्केट काफी नीचे खुल जाता है और देखिए बंद बाजार में तो स्टॉप लॉस भी काम नहीं देता, लेकिन Intraday trading में हमेशा स्टॉप लॉस की सुविधा रहती है। तो देखिए, आम धारणा यह है कि Intraday trading में जोखिम ज्यादा है, लेकिन मेरा यह मानना है कि इंट्राडे में स्टॉप लॉस की वजह से पोजिशनल ट्रेडिंग के मुकाबले जोखिम कम होता है। इंट्राडे ट्रेड करने की दूसरी बड़ी वजह, दूसरी बड़ी वजह है Leverage. अब देखिए, Leverage क्या है कि यानी कि आपको पैसे लगाने पड़ते हैं कम और आप बड़ी पोजीशंस बना सकते हैं। अब देखिए, जिन ट्रेडर्स के पास सीमित पूंजी है, कम पैसे हैं, उनके लिए इंट्राडे एक सौगात की तरह है। और देखिए, इंट्राडे ट्रेड करने की तीसरी वजह है कि Intraday trading से नियमित आय बनाई जा सकती है। आप रोजाना कुछ कुछ कमाते हैं और ये जो लगातार कमाई आती है तो विश्वास बना रहता है, आपका इंटरेस्ट बना रहता है और इसीलिए नए ट्रेडर्स Intraday trading को इतना पसंद करते हैं। चौथी वजह यह है कि देखिए, Intraday trading जब आप करते हैं और बाजार के मुंह में से बाजार बंद होने पर कुछ पैसे बाहर लेकर के आते हैं तो जो खुशी मिलती है, जो अपने आप पर विश्वास मिलता है, ये जबरदस्त होता है। तो इंट्राडे लाइफ अफर्मिंग है, बहुत ही जबरदस्त चीज है अगर आप इसको ठीक ढंग से कर पाएं। अब देखिए, ये काम इतना आसान नहीं है, इसमें अनेकों प्रकार के जोखिम भी साथ में हैं। तो क्या कारण है कि Intraday trading में लोग सफल नहीं हो पाते हैं, ये जान लेना भी जरूरी है। देखिए, सबसे बड़ी समस्या Intraday trading की है ओवर ट्रेडिंग, यानी कि देखिए इंट्राडे में बहकना आसान होता है, बहुत Leverage मिल जाता है। तो आप ब्रोकर को कहते हैं भाई मेरे पास तो एक लाख रुपया है, ब्रोकर कहता है चिंता मत कीजिए, आप तीस लाख रुपए तक की पोजीशन बना लीजिए। ये ओवर ट्रेडिंग जो है ये बर्बादी का सोपान है और आपको पता ही नहीं लगता कि कब आपके पास इतनी बड़ी पोजीशंस हो जाती हैं और देखते ही देखते इंट्राडे वॉलेटिलिटी में बड़ा अच्छा खासा नुकसान हो जाता है। तो पहली वजह इंट्राडे में नुकसान करने की है ओवर ट्रेडिंग। दूसरी समस्या Intraday trading की यह है कि यहां देखिए स्पीड बहुत ज्यादा होती है, इंट्राडे बहुत फास्ट होता है, आपको समझने बूझने का, देखने का, परखने का समय भी नहीं मिलता है, तुरंत फैसले करने पड़ते हैं, जो कि एक नए ट्रेडर के लिए बड़ा ही मुश्किल काम है। तो इंट्राडे मोमेंटम और स्पीड का खेल है, बिल्कुल टी ट्वेंटी है, और अगर आप नए खिलाड़ी हैं तो आपका पिटना लाजमी है। फिर देखिए इंट्राडे में टाइम भी बहुत चाहिए। इंट्राडे यानी कि सुबह सवा नौ बजे से दोपहर के साढ़े तीन बजे कंप्यूटर में आंखें गड़ाए बैठे रहना पड़ता है, जो कि सबके बस की बात नहीं है। और चौथी बात यह है कि Intraday trading करने के लिए आपको स्किल और सिस्टम दोनों चीज पर अच्छी पकड़ चाहिए। तो देखिए Intraday trading का खेल आसान नहीं है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, लेकिन अगर इंसान निश्चय कर ले, दृढ़ संकल्प कर ले, तो कौन सी चीज असंभव है और फिर Intraday trading कौन सी बहुत बड़ी चीज है। तो देखिए आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं वो आठ चीजें जो कि आपको इंट्राडे में सफलता दिलाएंगी। तो बड़ी गंभीरता से सुनिएगा, ध्यान से सुनिए, पैड बांध लीजिए, बल्ला संभालिए, टी ट्वेंटी शुरू। तो देखिए पहली चीज जिससे आपको बचना है वो है ओवर ट्रेडिंग, और उसका तरीका यह है कि आपको अपनी क्वांटिटीज फिक्स कर लेनी है। क्वांटिटी बहुत ही छोटी रखिए। आमतौर पर Intraday trading में लोग पिटते इसलिए हैं क्योंकि देखिए बड़ी-बड़ी ट्रेड इंट्राडे में ले बैठते हैं। आपको क्वांटिटीज फिक्स रखनी है, नंबर ऑफ ट्रेड बढ़ाइए, कोई समस्या नहीं है, ज्यादा से ज्यादा बार उसी पैसे को घुमाने की कोशिश कीजिए, लेकिन एक बार बड़ी क्वांटिटी बाय करके बड़ा पैसा एक साथ कमाने की चेष्टा मत कीजिए, यह आमतौर पर घातक साबित होता है। तो देखिए दूसरी चीज जिसका आपको ख्याल रखना है वो यह है कि सारे ट्रेड एक साथ नहीं लेने हैं।
दिन भर में जितने भी ट्रेड्स आप लेते हैं उनको बांट करके पूरे दिन भर में लेना है। बाजार को तीन पड़ाव में बांट लीजिए। पहला जो इंटरवल है वो है खुलने से लेकर के लगभग 11 बजे तक का समय। 11 बजे से 2 बजे तक के समय को एक अलग इंटरवल मानिए और फिर 2 बजे से साढ़े तीन जब तक बाजार बंद नहीं होता, यह तीसरा इंटरवल है। तो एक लिमिटेड नंबर ऑफ ट्रेड्स ही एक इंटरवल में लीजिए। सारे ट्रेड एक साथ ले लेने से कई बार नुकसान हो जाता है। देखिए, इंट्राडे में ट्रेड करने के लिए चाहिए एक बहुत ही बढ़िया ट्रेडिंग सिस्टम और ट्रेडिंग स्किल्स। अब आप पूछेंगे भाई ये ट्रेडिंग स्किल्स कहां से आएंगी? तो देखिए, तबला बजाना अगर आप सीखने का प्रयास करें, इतने छोटे बच्चे शुरू करते हैं और कब जाकर बड़े होने के बाद किसी कंसर्ट में बजा पाते हैं। तो देखिए, ये काम आसान नहीं है। बाजा बजाना जब इतना मुश्किल हो सकता है तो Intraday trading जिससे लाखों रुपया बन सकता है आसान नहीं है। लेकिन अगर आप सिस्टम के साथ ट्रेड कर रहे हैं तो इंट्राडे में जबरदस्त रिटर्न्स आते हैं। आपको अपनी स्किल पर, अपने सिस्टम पर काम करने की जरूरत है। देखिए, चौथी चीज है पिंच हिटिंग, यानी कि देखिए जब मौका लगे तो ज्यादा से ज्यादा पैसा कमाने की कोशिश करें। इंट्राडे में कभी-कभी पिच बहुत अच्छी होती है, यानी कि दिन ही इतना अच्छा होता है कि आप जो भी ट्रेड ले लें वो सफल हो जाता है। उस दिन मैक्सिमाइज करने का प्रयास करना चाहिए। तो पिंच हिटिंग है चौथी चीज जिसका आपको Intraday trading में ख्याल रखना है। और देखिए, जिस तरह पिंच हिटिंग उस दिन करनी चाहिए जब बाजार अच्छा हो, कुछ दिन ऐसे होते हैं जब बाजार बिल्कुल बोझिल नीरस होता है, बाजार आप कैसा भी प्रयास कर लें प्रॉफिट नहीं आता, उन दिनों से किनारा कर लेना चाहिए। तो कब किस दिन ट्रेड नहीं करना है यह पता होना चाहिए। बाजार में कुछ ना हो रहा हो तो उस दिन दुकान बंद करके किसी और काम में लग जाएं। रोजाना ट्रेड करना कोई अनिवार्य नहीं है। छठी चीज जो आपको याद रखनी है वो ये है कि बाजार की दिशा का ख्याल रखिए। देखिए, मैं इतने इंट्राडे ट्रेडर्स को देखता हूं जो तेज बाजार में मंदी के सौदे लेने पर अड़े रहते हैं और जिस दिन बाजार गिर रहा होता है उस दिन खोज रहे होते हैं वो स्टॉक्स जो कि इंट्राडे में बढ़ेंगे। देखिए, ये सरासर गलती है। इंट्राडे ट्रेडर को ट्रेंड का, बाजार का ध्यान रखना चाहिए। अगर निफ्टी लुढ़क रही है तो बेचने में ही भलाई है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो देखिए, सातवीं चीज जो आपको याद रखनी है वो ये है कि इंट्राडे में पैसा नहीं खोना है, पैसे को दोनों हाथ से पकड़ करके रखना है। देखिए, मैं देखता हूं कि ट्रेडर्स जो कि इंट्राडे ट्रेडर्स होते हैं बड़ी ही आसानी से पैसा दे देते हैं। देखिए, इंट्राडे में काम यह करना है कि हल्का सा नुकसान का खटका हुआ नहीं कि पहले पोजीशंस काट कर बाहर हो जाएं। इंट्राडे में स्टॉप लॉस छोटे रखें और उन्हें बड़ी मुस्तैदी से फॉलो करें। तो इंट्राडे में पैसा नहीं देना है, यह बहुत ज्यादा जरूरी है।
और देखिए, आठवीं और आखिरी चीज यह है कि देखिए इंट्राडे में F&O करने की दरकार नहीं है अगर आप छोटे ट्रेडर हैं तो। तो देखिए कई सारे नए ट्रेडर्स में देखता हूं कि बेवजह इंट्राडे में F&O future and options में कारोबार कर रहे होते हैं। देखिए इंट्राडे में तो वैसे भी Leverage मिल ही रहा है आपको, तो फिर F&O का भारी जोखिम उठाने का क्या औचित्य है। ये आठ चीजें अगर आप पूरी तरह फॉलो करते हैं तो इंट्राडे में मिलती है आपको जबरदस्त सफलता। अपने मन से यह बात पूरी तरह हटा दें कि इंट्राडे में पैसा कमाना मुमकिन नहीं है। तो देखिए मेरी ये छोटी सी बात आपको कैसी लगी, Intraday trading के बारे में जो मैंने आपको बताया उसको जरूर ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इंतजार कीजिए इस शनिवार का, क्योंकि इस शनिवार Naukri Se Azaadi पहला कदम का घोषणा, औपचारिक घोषणा मैं करने जा रहा हूं। तो बिल्कुल कमर कस लीजिए, शनिवार मिलेंगे kunalkiadaalat में, सारी जानकारी मैं आपको दूंगा। नमस्कार।